हाथ पैर सुन्न पड़ जाना, दिमाग का सही तरीके से काम न करना या फिर दिमाग का शरीर के बाकी हिस्सों से कंट्रोल हट जाना, ये सारे पार्किंसंस डिजीज़ के लक्षण हो सकते हैं। फ्रेंड्स, पार्किंसंस डिजीज़ एक neurological disorder है जिसमें ब्रेन का वो हिस्सा प्रभावित होता है जो शरीर के बाकी ऑर्गन्स को गवर्न करता है। वैसे तो ये बीमारी किसी को भी हो सकता है, पर अक्सर ये 60 प्लस एज वालों में ही दिखता है और कभी-कभी तो हेरिडिटी के कारण बच्चे भी इसके शिकार हो जाते हैं। आइए जानते हैं एक्चुअल में ये बीमारी दिमाग को किस तरह से प्रभावित करती है। ब्रेन के अंदर कुछ खास तरह की सेल्स होती हैं जो डोपामाइन बनाती हैं। डोपामाइन का काम है ब्रेन से ऑर्गन्स तक मैसेज कन्वे करना। नॉर्मल कंडीशन में सब कुछ सही तरीके से चलता है, पर पार्किंसंस डिजीज के केस में ब्रेन में डोपामाइन बनाने वाली सेल्स डाई होने लगती हैं, जिसकी वजह से डोपामाइन का लेवल गिरने लगता है और धीरे-धीरे ब्रेन का कंट्रोल बाकी ऑर्गन्स से लगभग समाप्त हो जाता है। इसके लक्षण इतने माइन्यूट होते हैं कि शुरुआत में आप इसे नहीं पहचान पाएंगे, पर जैसे-जैसे वक्त निकलता जाएगा धीरे-धीरे आपको हाथ पैर में कमजोरी महसूस होने लगेगी। इसका असर आपके चलने, बोलने, सोने, सोचने से लेकर हर काम पर पड़ने लगता है। वैसे पार्किंसंस डिजीज़ का एग्जैक्ट कारण अभी तक पता नहीं लग पाया है, पर इतना ज़रूर है कि ये ब्रेन में डोपामाइन का लेवल कम होने के कारण ही होता है। ब्रेन के अंदर निग्रा सेल्स होती हैं जो डोपामाइन बनाती हैं। ये निग्रा सेल्स कुछ इन्वायरमेंटल और जेनेटिकल फैक्टर्स के कारण डाई होने लगती हैं। नतीजा, डोपामाइन का लेवल गिरने लगता है। शुरुआत में तो हाथ पैर की उंगलियों में कपकपी दिखाई देता है, फिर जैसे जैसे समय बीतता है पेशेंट की वर्किंग इफिशियंसी भी कम होने लगती है। उसे कोई भी काम करने में काफ़ी समय लगता है। पेशेंट की मसल्स हार्ड हो जाती हैं जो काफ़ी तकलीफ देह है। वे अपने बॉडी का बैलेंस नहीं बना पाते। इस बीमारी की वजह से जो काम खुद ब खुद हो जाते हैं, लाइक पलक झपकना या हंसने जैसे काम में भी परेशानी होने लगती है। पेशेंट की बोली बदल जाती है, लाइक आवाज़ में लड़खड़ाहट या आवाज़ ना निकलना। पार्किंसंस डिजीज़ में पेशेंट की लिखावट बदल जाती है, उसे लिखने में दिक्कत का सामना करना पड़ता है। वे चीज़ें भूलने लगते हैं, यहाँ तक कि उन्हें डिप्रेशन जैसी समस्या का सामना करना पड़ता है। इसका सबसे बड़ा रिस्क फैक्टर है एज। ये ज़्यादातर 60 प्लस एज वालों में ही दिखता है। पुरुषों में महिलाओं की तुलना में इस बीमारी का लगभग दो गुना से ज़्यादा खतरा रहता है। कुछ केसेस में हेरिडिटी भी इसकी वजह हो सकती है और कभी-कभी सिर में चोट लगने या फिर किसी बीमारी की वजह से ये बीमारी हो सकती है। फ्रूट्स और वेजिटेबल्स पर छिड़के जाने वाले इंसेक्टिसाइड्स भी इस बीमारी के खतरे को बढ़ाते हैं। हालांकि इस बीमारी का कोई इलाज नहीं है, पर इसके लक्षणों को सुधारने और उसे कम करने के लिए कई थेरेपी मौजूद हैं जो पेशेंट की लाइफ को काफ़ी आसान कर देती हैं। उम्मीद है वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि आपको मेरे आने वाले हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे।